chatgpt के बारे में ना एक ऐसी कमाल की अपडेट आई है जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। And believe me, this update is going to change the people actually look into the educational content using ChatGPT. Of course, ये वाली जो है अपडेट ये प्लस अकाउंट के साथ है। Let's see. Normally ChatGPT जब आप ओपन करते हैं तो आपके पास इस तरीके से chatgpt का फोर ओमनी या ओ वन प्रीव्यू मिनी या दूसरे मॉडल्स आ रहे होते हैं। लेकिन अगर आप अब देखें तो यहाँ पे collaborative, collaborate on writing and code, यहाँ पे इस तरीके से ये canvas के साथ chatgpt आ चुका है। ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कुछ लिखता हूँ, से for example write down a content for me where I can make an app in four hours using Python. ठीक है, मैं सिंपली ये लिखता हूँ और आप देखिए ये मेरे पास आंसर आ रहे हैं, लेकिन आंसर के साथ साथ ही लेफ्ट साइड के ऊपर मेरे पास canvas आ रहा है और राइट साइड के ऊपर उसके इंप्लीमेंटेड टास्क आ रहे हैं। और इसके पीछे जो टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है, you can see कि यहाँ पे क्विक Python का आंसर आ रहा है और लेफ्ट साइड पे आप चैट कर सकते हैं, राइट साइड पे आपके पास आंसर बड़े ही कमाल तरीके से रिफाइंड वे में आएंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ, can you show me the whole code. मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करता हूँ एंड you will see कि अब क्या हो रहा है, वही आंसर दोबारा से चेंज हो रहा है। सी, वही आंसर दोबारा से चेंज हो रहा है। So this is how you can actually look into the response time और आपके पास जो एडिट हो के आंसर आएगा canvas के थ्रू। और ये canvas जो है ये आपको लर्निंग कंटेंट के लिए भी बहुत अच्छा हेल्प आउट कर सकता है। हम एक और एग्जांपल यहीं पे देखते हैं। मैं यहाँ से नया चैट ओपन करता हूँ, canvas के साथ ही ओपन करता हूँ। यहाँ पे मैं कहता हूँ for example I would like to learn Python basics, can you please make a content, can you please, uh, can you please teach me as I am ten. Simply मैं ये लिखता हूँ। अब आप देखिएगा कि यहाँ पे हमने canvas के साथ स्टार्ट किया, लेकिन जो हमारे पास आंसर आ रहा है it's straightly coming on the slide here. ठीक है, ये हमारे पास सीधा सीधा आंसर आ रहा है। ठीक है, क्यों? क्योंकि अभी canvas जो है ये बेटा वर्जन के अंदर है and usually you will see the change in few days coming up in each and everything. मैं इसको अगेन कॉपी करता हूँ, अगेन यहाँ पे हम जाते हैं, पहले फोर ओमनी पे क्लिक कर लेते हैं, फिर हम canvas पे क्लिक कर लेते हैं। Let's see, यहाँ पे मैं दोबारा से वही चीज़ लिखता हूँ, वुड के स्पेलिंग जो है वो उसे मैं ठीक कर लेता हूँ, एंटर करता हूँ एंड you see कि हमारे पास जब आंसर कुछ इस तरीके का आ रहा है जो बिल्कुल डायरेक्टली हमारे पास कोड स्निपेट्स के अंदर आ रहा है, you can see कि ये डायरेक्टली हमारे पास फोर ओमनी यूज़ हो रहा है, it's not actually using the canvas. मैं अगर इसको फोर ओमनी पे क्लिक करूँ and then I go back here, या मैं अपनी जो पुरानी लर्न टेन बेसिक स्टेप वाली शीट को यहाँ पे ओपन करता हूँ, then you can see कि हमारे पास ये वाली चैट आ जाती है। अगर मैं टेस्ट प्रिपरेशन या असाइनमेंट को ओपन करता हूँ then I can see the different things जो मैंने पहले बनाई थी, लाइक this.
App development in Python, this one, ठीक है। सो ये canvas जो है बहुत अच्छे तरीके से आपके पास चल रहा है। यहाँ पे आप क्लिक करके ओपन canvas भी कर सकते हैं, और अगर आप ओपन canvas करेंगे तो आपके पास ये वाली चीज़ ओपन हो जाएगी। अगर आप इसको बंद करते हैं then it will become like this, और अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे क्लिक करें तो आपके पास canvas दोबारा से ओपन हो जाएगा। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पे मेरे पास canvas का बटन नहीं आ रहा। मैं दोबारा से एक नई जो है वो write a story in favourite name इसे स्टार्ट करता हूँ, एंड मेरे पास जो है वो canvas नहीं आ रहा because I am using that canvas here. And ये छोटा सा ग्लिच है canvas के अंदर, but it will be fine. अगर मैं दोबारा से यही चीज़ इस जगह पे लिखूं, नई वाली चैट ओपन करके, और इसके अंदर मैं canvas को ओपन करूं, यहाँ पे पेस्ट करूं and then I run it, तो अब आपको समझ आ रही है कि मेरे पास canvas भी आ रहा है। रीज़न क्या है, अब इसकी रीज़न की तरफ चलते हैं। अगर आप गौर करें तो ये जो collaborate on writing and code, ये उसके ऊपर चल रही है, यानी कि राइटिंग एंड कोड के अंदर आप कोलैबोरेट कर सकते हैं, ठीक है। और राइटिंग एंड कोड के अंदर कोलैबोरेट करने से आपको समझ आ जाएगी कि आप किस किस्म की जो है वो ChatGPT 4o mini with canvas के साथ इंजॉय कर सकते हैं। Let's write here, for example मैं यहाँ पे लिखता हूँ ChatGPT 4o mini canvas, मैं इसको लिखता हूँ canvas is a new way to write, और यहाँ पे इसके सारे बेनिफिट्स हैं कि आप किस तरीके से राइट कर सकते हैं। For example a new way to working with ChatGPT to write the code, ये तीन अक्टूबर को लॉन्च हुआ है। And here you can see better collaboration with ChatGPT. आप इसको chatgpt को राइटिंग एंड कोड के लिए बेटर कोलेबोरेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। कॉन्टेक्स्ट आपका अंडरस्टैंड करेगा and then automatically it will write the code as well. आपको एडिटिंग जो है वो भी बताएगा कि कहाँ कहाँ पे करनी है, लेंथ भी सेट करेगा, and you can also code into the canvas, ठीक है। और canvas के अंदर आप इससे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि मैंने फ़लाँ एपीआई बनानी है, मुझे कोड बताओ, तो तब ये canvas ओपन होगा एंड यू विल सी कि आपके पास canvas सिर्फ और सिर्फ कोडिंग के टास्क के लिए ओपन हो रहा है। एंड यूजुअली क्या है, canvas का जो डिसीजन बाउंड्री है ये GPT 4o mini with canvas and prompted with GPT 4o mini, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, यहाँ पे उनका डिफरेंस आ रहा है। You can read out this in details. मैं सिर्फ आपको ये वाली अपडेट देना चाह रहा था कि आप ये GPT 4 का जो canvas है इसे ज़रूर यूज़ करें एंड चेक करें कि ये कैसे काम करता है। इसकी एक और एग्जांपल लिखते हैं यहाँ पे, I want to make an app where I can design the plots for my thesis. Please show me the code in Python. Let's see.
जैसे मेरे पास कोड आएगा फ़ौरन से ये मेरे पास यहाँ पे canvas ओपन हो जाएगा। समझ रहे हैं बात को? तो हमारे पास पहले canvas इस वजह से ओपन नहीं हुआ था because we were not asking about any code. तो जैसे आप डिज़ाइन ऐप करेंगे, यहाँ पे कोडिंग को आप चेक करते जाएंगे और उस कोड को आप एडिट भी कर पाएंगे, then your app will look like this. और अगर आप canvas की बात करें तो ये canvas के अंदर आप कोड को एडिट भी कर सकते हैं and then you can also find some different other methods to do the same things. Hopefully आपको समझ आ गई होगी कि canvas जो है वो कैसे काम करता है, ख़ास तौर पे ChatGPT 4o mini with canvas. Canvas left side पे होता है और आपके पास लेफ्ट साइड पे चैट होती है, राइट साइड के ऊपर आपके पास canvas की तरह एक विंडो ओपन होती है जिसके अंदर आप चेंजेस करते जाते हैं और आपका कोड जो है वो आता है। ये तभी चलेगा जब आप कोडिंग कर रहे होंगे, ठीक है। तो अगर आपने chatgpt का प्लस अकाउंट लेना है तो आप हमें info at codanics dot com पे ईमेल कर सकते हैं and we can provide you the shared access of ChatGPT account. Of course जो ओरिजिनल प्राइस है उससे कहीं दर्जे कम होगी और आपने पाकिस्तानी पी के आर में पे करना है और ये सिर्फ लिमिटेड स्टूडेंट्स के लिए है, not for everybody, क्योंकि we are not authorise to sell, but we can share some team accounts जो हमने परचेज़ किए हुए हैं। अपना ख्याल रखें, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।